Hello student, welcome to Ashish classes. आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री में एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, aldehyde ketone and carboxylic acid. तो क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री में ये चैप्टर हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस चैप्टर में आज हम लोग पढ़ेंगे aldehyde and ketone. Aldehyde ketone एक साथ पढ़ेंगे, ठीक है। अब एल्डिहाइड ketone के बारे में सबसे पहले हम इसकी आज बेसिक इन्फॉर्मेशन जानेंगे, इनका Common name क्या होता है, इनका IUPAC नेम क्या होता है और इनका प्रिपरेशन मेथड इस लेक्चर में हम लोग जानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं कि एल्डिहाइड और ketone को एक साथ क्यों पढ़ाया पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो इनको हम एक साथ इसलिए लेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिएगा, थोड़ा सा मैं आपको लॉजिक बताऊंगा इनको एक साथ क्यों ले रहे हैं। तो जैसे यहाँ पर एक हमने कार्बोनिल ग्रुप ले लिया, ठीक है, कार्बोनिल ग्रुप क्या ले लिया, single bond C, single bond, double bond O, हमने एक कार्बोनिल ग्रुप ले लिया और उस कार्बोनिल ग्रुप में एक साइड पे हमने एल्किल जोड़ दिया और दूसरे साइड में हाइड्रोजन जोड़ दिया, तो ये क्या बन गया, ये एल्डिहाइड बन गया बच्चों। और उधर दूसरी साइड क्या करते हैं कि इस साइड भी एल्किल ग्रुप जोड़ दिया और इधर साइड भी एल्किल ग्रुप जोड़ दिया, तो ये ketone हो गया, है ना। तो देखो इन दोनों में क्या है कि जो कार्बोक्सिल ग्रुप है वो क्या है, सेम है, दोनों में कार्बोक्सिल ग्रुप क्या है, सेम है, इसलिए इन इनको हम या एल्डिहाइड और ketone को एक साथ पढ़ेंगे क्योंकि इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ वगैरह भी काफ़ी कुछ मैच होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अगर हम एल्डिहाइड और ketone की बात करेंगे तो सबसे पहले एक कार्बोनिल ग्रुप ले लेंगे, ठीक। कार्बोनिल ग्रुप के एक साइड पे, यानी एक साइड पे अगर हमने एल्किल जोड़ दिया और दूसरे साइड पे अगर क्या जोड़ देंगे बच्चों, हाइड्रोजन जोड़ देंगे, तो वो क्या बन जाएगा, एल्डिहाइड बन जाएगा। और IUPAC सिस्टम में बात करें, IUPAC सिस्टम में बात करें तो इसका जो सेकेंडरी सफिक्स होता है वो क्या होता है, अल होता है, ठीक है। जबकि हम ketone की बात करें तो ketone क्या होता है, कार्बोनिल ग्रुप के एक साइड पे हम क्या जोड़ रहे हैं, एल्किल, और दूसरे साइड पर भी क्या जोड़ देंगे, एल्किल जोड़ देंगे, तो ये क्या बन जाएगा, ketone बन जाएगा, ठीक है। और IUPAC में बात करें, IUPAC सिस्टम में बात करते हैं तो इसका जो सेकेंडरी सफिक्स होता है वो क्या होता है, ओन होता है, ketone, है ना। अब यहां पर हम लोग क्या करेंगे, कुछ Ketones को देखेंगे और कुछ एल्डिहाइड को देखेंगे, यानी कुछ Ketones देखेंगे यहाँ पर और कुछ एल्डिहाइड देखेंगे जो कि इस चैप्टर में बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाले हैं, ठीक है। अगर हम इधर बात कर लेते हैं एल्डिहाइड में, तो H single bond C H double bond O, यानी H C H O ये क्या हो जाता है, ये हो जाता है हमारा, अगर इसकी नेमिंग की बात करते हैं तो ये आईपीएसी नेम सिस्टम में नेम क्या हो जाएगा, इसको मेथेनल पढ़ते हैं, है ना, आईपीएसी सिस्टम में इसको मेथेनल पढ़ते हैं। और अगर Common name की बात करें तो Common name में इसको क्या बोलते हैं, फॉर्मेल्डिहाइड बोलते हैं, ठीक है, ठीक है, इसे क्या बोलेंगे, आईपीएसी सिस्टम में हम मेथेनल बोलेंगे, और जबकि Common name में इसको हम लोग फॉर्मेल्डिहाइड बोलते हैं, ठीक है। तो इनका यूज बहुत देखने को मिलेगा, इसलिए कुछ एल्डिहाइड और कुछ Ketones को हम लोग देखेंगे, ठीक है। सेकंड आ जाता है C S three single bond C double bond O और single bond H C S three C H O. तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये क्या बनना है, ये आईपीएसी सिस्टम में अगर इसके नेमिंग की बात करते हैं तो ये हमारा एथेनल है, और अगर कॉमन सिस्टम में नेम देखें तो ये क्या हो जाएगा, एसिटल्डिहाइड बन गया, ओके। वैसे ही थर्ड नंबर पे आ जाते हैं कि बेंजीन के ऊपर single bond C double bond O और सिंगल बॉन्ड इधर सी एस थ्री है, यानी C six H five C H O. तो ये क्या बन गया, ये बन गया बेंजल्डिहाइड। तो ये जो यहाँ पर दिए गए ये कुछ इंपॉर्टेंट एल्डिहाइड है हमारे, ओके। उसी तरीके से यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट Ketones के बारे में देखेंगे, उनका Common name क्या होगा और उनका आईपीएसी नेम क्या होगा। अब देखो अगर हम बात करते हैं इसका जो सेकेंडरी सफिक्स आई सिस्टम में क्या होता है, ओन होता है, ketone, है ना। अब देखो यहाँ पर C S three single bond O double bond, यहाँ पर सी होगा, ठीक है, और डबल बॉन्ड ओ और single bond C S three. तो इसका जो आईपीएसी सिस्टम में नेम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, प्रोपेनोन, ठीक है। या कॉमन सिस्टम में इसके नेम की बात करते हैं तो एसीटोन हो जाएगा, हो जाएगा ना। या और एक कॉमन इसका नाम हो जाएगा डाईमेथिल ketone, ठीक है। वहीं पर सेकंड देखते हैं C S three C S three single bond C double bond O single bond C S three. तो यहाँ पर ये जो दिया गया है ये क्या है, इसका आईपीएसी में ब्यूट, ब्यूट, ब्यूटेन टू ओन, ठीक है, ब्यूटेन टू ओन, ठीक। अगर कॉमन सिस्टम में बात करें तो कॉमन सिस्टम में इसको क्या, या कॉमन नेमिंग में इसको क्या बोलते हैं, तो एथिल मेथिल ketone बोलते हैं, हो गया। अब देखो यहाँ पर थर्ड एग्जाम्पल्स दिया जाता है, यानी थर्ड हमारा ketone क्या दिया गया है, बेंजीन के ऊपर single bond C double bond O और सिंगल बॉन्ड सी दिया गया है और सी एस थ्री दिया गया है ये, ठीक है। तो इसके आईपीएसी के नाम, आईपीएसी नेम की बात करते हैं, आईपीएसी सिस्टम में नेमिंग की बात करते हैं तो इसको बोलते हैं एसीटोफिनोन। क्या बोलेंगे, एसीटोफिनोन बोलेंगे। जबकि कॉमन सिस्टम में नेमिंग की बात करते हैं तो इसको बोलते हैं methyl phenoxy ketone. Methyl phenoxy ketone ये आईपीएसी, अ, कॉमन सिस्टम में नेम हो जाता है, जबकि आईपीएसी सिस्टम में इसका नेम क्या होगा, एसीटोफिनोन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ एल्डिहाइड और किस, कुछ, उम, ketone हमने देखे, और ये जो ketone और एल्डिहाइड यहाँ पर हम लोगों ने देखे, इनका यूज़ आगे चलकर चैप्टर में बहुत ज़्यादा देखने को आपको मिलेगा, इसलिए हमने इनके बारे में थोड़ा सा जान लिया। इनका Common name क्या होता है, आईपीएसी नेम क्या होता है, तो यहाँ तक सबको बात समझ में आई होगी, ठीक है।
अब हम लोग methods of preparation aldehyde and ketone, aldehyde और ketone का मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन देखेंगे, ठीक है। तो मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन की अगर हम बात करें तो पहला प्रिपरेशन मेथड आता है बाय ऑक्सीडेशन, यानी ऑक्सीडेशन के थ्रू हम एल्डिहाइड और ketone को कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या होगा कि अगर एल्डिहाइड बनाएंगे तो उसमें प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराएंगे, जबकि अगर हम ketone बनाएंगे तो वहाँ पर क्या करेंगे, सेकेंडरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराएंगे, ठीक है। आइए इस चीज़ को समझते हैं। Aldehyde can be prepared by oxidation of primary alcohol, यहां पर पॉइंट नोट कर लीजिएगा, ठीक है। यानी अगर हम एल्डिहाइड को प्रिपेयर करेंगे ऑक्सीडेशन के थ्रू तो by the oxidation of primary alcohol या वन डिग्री अल्कोहल, तो इसमें प्राइमरी अल्कोहल का हम यूज करेंगे, यानी प्राइमरी अल्कोहल एल्डिहाइड बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराएंगे। Primary alcohol with normal oxidising agent such as acidified, ठीक है। अब जब बनाएंगे तो उसमें क्या हमें नीड होगा, कुछ नॉर्मल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है, कुछ नॉर्मल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होंगे जो कैसे होंगे, एसिडिफाइड होंगे, ठीक है, एसिडिफाइड होंगे। तो देखो यहां पर क्या होगा, K two C R two O seven ये ले लेंगे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, यानी पोटेशियम डाइक्रोमेट ले लेंगे, या फिर हम ले सकते हैं K M N O four potassium permanganate ले सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, एल्डिहाइड बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि वन डिग्री अल्कोहल लेंगे, यानी प्राइमरी अल्कोहल, यानी primary alcohol with normal oxidising agent, यहां पर कुछ नॉर्मल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेंगे या एसिडिफाइड एजेंट ले लेंगे, ठीक है, जिससे क्या होगा, हमारा एल्डिहाइड बन जाएगा। देखो यहाँ पर जैसे जैसे हमने यहाँ पर प्राइमरी अल्कोहल ले लिया R C S two O H, ठीक है, और इसका ऑक्सीडेशन कराएंगे। तो ऑक्सीडेशन कैसे कराएंगे, यहाँ पर कुछ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लेंगे, जैसे हमने ले लिया यहाँ पर क्या टू क्या ले लिया, K two C R two O seven. तो यहाँ पर क्या बन गया, ये बन गया हमारा एल्डिहाइड और ये वाटर बन गया जा करके, ओके। यहाँ पर देखिए जैसे यहाँ पर हमने ले लिया C S three C H two O H, ethyl alcohol है, ठीक, और इसका जब हम ऑक्सीडेशन कराएंगे, ऑक्सीडेशन कराएंगे, अब यहां पर देखो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हमने क्या ले लिया, K two C R two O seven plus H two S O four ले लिया, ठीक है, एसिडिफाइड है, ठीक है।
अब देखो यहाँ पर क्या बनेगा, C H three C H O और एच टू ओ यानी एसिटल्डिहाइड बन जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं कि अगर हम क्या करते हैं कि प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराते हैं तो प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराने पर क्या बनता है बच्चों, तो एल्डिहाइड मिलेगा हमें, ठीक है। यहाँ पर सेकेंडरी अल्कोहल का बिल्कुल यूज़ नहीं होगा, यानी टू डिग्री अल्कोहल का बिल्कुल यूज़ नहीं होगा। यहाँ पर हम क्या करेंगे, वन डिग्री अल्कोहल का यूज़ करेंगे, ठीक है। अगर हमें एल्डिहाइड बनाना है ऑक्सीडेशन के थ्रू तो हम क्या करेंगे, वन डिग्री अल्कोहल का यूज़ करेंगे और कुछ ऐसी एसिडिफाइड, अ, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में, ठीक है। वहीं पर देखो ketone can be prepared by the oxidation of secondary alcohol with similar oxidising agent, ठीक है। अब देखो अगर हमें ketone बनाना हुआ तो ketone बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट थे वो सिमिलर रहेंगे, यानी जो एल्डिहाइड हमने बनाया था उसमें जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का यूज़ किया था वही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का हम लोग यूज़ करेंगे ketone प्रिपेयर करने में, यानी ketone बनाने में। लेकिन यहाँ पर क्या होगा कि जो एल्कोहल होगा ketone बनाने में वो सेकेंडरी अल्कोहल लेंगे, यानी ketone बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि सेकेंडरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराएंगे, ठीक है, और same oxidising agent K two C R two O seven और एसिडिफाइड है तो एच टू एस ओ फोर ले लो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जैसे हमने टू डिग्री अल्कोहल ले लिया, यहाँ पर ये टू डिग्री अल्कोहल है, R C H O H R dash, और इसका जब हम ऑक्सीडेशन कराएंगे तो यहाँ पर देखिएगा ये ketone बनना है, ये ketone बनना R C O R dash, ketone बन गया, एच टू ओ बनेगा। वैसे ही देखो यहाँ पर एग्जाम्पल के फॉर्म में अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर ले लेते हैं आइसोप्रोपिल अल्कोहल, ये हमारा क्या है, आइसोप्रोपिल अल्कोहल। और आइसोप्रोपिल अल्कोहल का अगर हम ऑक्सीडेशन कराते हैं, ठीक है, ऑक्सीडेशन कराएंगे कुछ ऑक्सीडाइजेशन एजेंट के प्रेजेंस में, तो यहाँ पर देखिएगा क्या बनना है, एसीटोन बनना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझ में आया होगा कि ऑक्सीडेशन के थ्रू हम लोग एल्डिहाइड ketone को कैसे बनाते हैं। तो ऑक्सीडेशन के थ्रू हम लोग ketone या एल्डिहाइड को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, अगर एल्डिहाइड बना रहे हैं तो उसमें वन डिग्री यानी प्राइमरी अल्कोहल का यूज़ करेंगे, कुछ एसिडिफाइड, एसिडिफाइड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ, और अगर हम ketone बनाएंगे तो वहाँ पर सेकेंडरी अल्कोहल का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर पहला प्रिपरेशन मेथड हमने पढ़ लिया। अब इसके आगे देखते हैं।
अब हम नेक्स्ट प्रिपरेशन मेथड में चलेंगे। अगला आ जाता है हमारा by catalytic dehydrogenation, by catalytic dehydrogen of alcohol, ठीक है। तो ठीक है, यहाँ पर देखो हम क्या करेंगे, डिहाइड्रोजिनेशन होगा यहाँ पर, डिहाइड्रोजिनेशन टी आई ओ एन, ठीक है, by the catalytic dehydrogenation of alcohol, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, यानी इस मेथड के थ्रू हम लोग एल्कोहल और ketone कैसे बनाएंगे, ठीक है, तो इसको रीड कर लेंगे। तो aldehyde and ketones can be prepared by dehydrogenation of alcohol, ठीक है। तो इस मेथड में जब हम डिहाइड्रोजिनेशन की बात कर लेते हैं तो डिहाइड्रोजिनेशन कब होगा, जब हम किसी ketone obtain prepare by dehydrogenation of alcohol, जब हम किसी एल्कोहल का डिहाइड्रोजिनेशन कराते हैं। कैसे कराएंगे डिहाइड्रोजिनेशन, ठीक है। तो डिहाइड्रोजिनेशन कराने के लिए हम क्या करते हैं कि एल्कोहल की वेपर को 573 केल्विन टेम्परेचर पर कॉपर के ऊपर से पास कराते हैं, ठीक है, रेड्यूस्ड कॉपर के ऊपर से पास कराएंगे तो उस कंडीशन में हमारे एल्डिहाइड और क्या बनेंगे, ketone बनेंगे। देखो <clears throat> alcohol it carried out by the passing the vapour of alcohol over reduced copper at 573 kelvin temperature, primary alcohol gives aldehyde while secondary alcohol gives ketone, ठीक है। जब हम प्राइमरी अल्कोहल को क्या करेंगे, 573 केल्विन टेम्परेचर पर प्राइमरी अल्कोहल को अगर हम रेड्यूस्ड कॉपर के ऊपर से पास कराएंगे तो हमें क्या मिलेगा, एल्डिहाइड। वहीं अगर हम दूसरी बात करते हैं ketone की, तो ketone में क्या होगा कि जब हम सेकेंडरी अल्कोहल को 573 केल्विन टेम्परेचर पर रेड्यूस्ड कॉपर के ऊपर से, यानी सेकेंडरी अल्कोहल की वेपर को जब हम पास कराते हैं तो हमें क्या मिलता है बच्चों, वहाँ पर ketone मिलता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा हमारा प्राइमरी अल्कोहल में एग्जाम्पल आता है, जैसे हम एथिल अल्कोहल की बात कर लेते हैं तो एथिल अल्कोहल की वेपर को हम क्या करेंगे, 573 केल्विन टेम्परेचर पर रेड्यूस्ड कॉपर के ऊपर से पास कराते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, एसिटेल्डिहाइड। क्या मिलेगा, एसिटेल्डिहाइड। और वहीं पर अगर हम बात करते हैं सेकेंडरी अल्कोहल में आ जाता है जैसे हमारा आइसोप्रोपिल अल्कोहल, तो जब आइसोप्रोपिल अल्कोहल की वेपर को, ठीक है, क्या करते हैं, 573 केल्विन टेम्परेचर पर कॉपर के ऊपर, रेड्यूस कॉपर के ऊपर से पास करते हैं तो हमें क्या मिल जाता है बच्चों, ये एसीटोन मिल जाता है। तो इस तरीके से भी हम कॉपर, अ, एल्डिहाइड और ketone बना सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट मेथड, मेथड आ जाता है आपका कैटालाइटिक डीकम्पोजिशन, कैटालाइटिक डीकम्पोजिशन के थ्रू हम लोग अल्कोहल, सॉरी एल्डिहाइड और ketone कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो देखो aldehyde and ketone can be prepared by the catalytic decomposition of carboxylic acid, यानी हम कार्बोक्सिलिक एसिड का जब हम कैटालाइटिक डीकम्पोजिशन कराते हैं तो हमें क्या मिलेगा, एल्डिहाइड मिलेगा और ketone मिलेगा। कैसे? This can be done by the heating of mixture of methanoic acid. इसमें क्या करते हैं, मेथेनोइक एसिड को हम लोग उनके मिक्सचर को गर्म करते हैं, and the other acid is to and other acid और एक और एसिड होता है। अब देखो यहाँ पर <clears throat> टेम्परेचर जो होगा वो 573 kelvin in presence of manganese oxide with at as catalyst. तो मैग्नस ऑक्साइड क्या होगा, जो कि एक कैटालिस्ट का काम करेगा। हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स की, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं, दो मॉलिक्यूल ले लेते हैं फॉर्मिक एसिड के, ठीक है। फॉर्मिक एसिड के हमने दो मॉलिक्यूल ले लिए, ठीक है, वेपर्स फॉर्म में है, और इनको हम मैग्नस ऑक्साइड की प्रेजेंस में 573 केल्विन टेम्परेचर पर हीट करेंगे, ठीक। तो जब हीट करेंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा formaldehyde, water and carbon dioxide. समझ में आया होगा। उसी तरीके से अगर हम एसिटिक एसिड की बात करते हैं तो एसिटिक एसिड में अगर हम बात कर लेते हैं तो दो मॉलिक्यूल ले लेते हैं एसिटिक एसिड का, एक पहला और ये दो, दो मॉलिक्यूल ले लिए, और मैग्नस ऑक्साइड की प्रेजेंस में जो कि कैटालाई-, कैटालिस्ट का काम करता है, उसकी प्रेजेंस में 573 केल्विन टेम्परेचर पर इसको क्या करेंगे हम, हीट करेंगे। तो जैसे हम हीट करेंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा, C S three C O C S three यानी एसीटोन बन जाएगा, एच टू ओ बनेगा और वाटर बनेगा। थोड़ी सी इंपॉर्टेंट नॉलेज यहाँ पर और ले लेते हैं, यानी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस मेथड के, यानी कैटालाइटिक डीकम्पोजिशन की अगर हम बात करते हैं तो in this method aldehyde are obtain only when at least one acid formic acid. तो देखो इस मेथड के थ्रू हम एल्डिहाइड तभी बना सकते हैं जब क्या होता है उनमें से एक एसिड क्या हो, फॉर्मिक एसिड हो। दो एसिड होंगे लेकिन उनमें दो में से क्या होना चाहिए कि एक एसिड फॉर्मिक एसिड होना चाहिए, तभी हम इस मेथड के थ्रू क्या बना पाएंगे, एल्डिहाइड बना पाएंगे। और उसी का सेकंड दिया गया है कि ketone are obtain only while two carboxylic acid are heated. जबकि हम ketone कब बनाएंगे, जब दो कार्बोक्सिलिक एसिड को क्या करेंगे, हीट करेंगे।
ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखो एक्सेप्ट यहाँ पर एच, इसको छोड़ करके, H C double O H को छोड़ करके, ठीक है। तो ketone बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें दो कार्बोक्सिलिक एसिड का होना कंपलसरी है। लेकिन मेथड कब, जब हमारा कैटालाइटिक डिकम्पोजिशन होगा किसी भी कार्बोक्सिलिक एसिड का। तो कैटालाइटिक डिकम्पोजिशन में अगर हमें ketone प्रिपेयर करना है, बनाना है, तो हम क्या करेंगे, दो कम से कम कार्बोक्सिलिक एसिड का होना नेसेसरी है। लेकिन वहीं पर अगर हम बात कर लेते हैं किसकी, एल्डिहाइड की, तो उसमें एक aldehyde obtain at one acid is formic acid, एक फॉर्मिक एसिड होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ तक सबको समझ में आया होगा। अब इसके आगे के प्रिपरेशन मेथड जो भी हैं उनको देखेंगे। आगे बात करेंगे हम ओजोनोलाइसिस ऑफ एल्कीन, यानी वो जो, अ, एल्कीन का ओजोनोलाइसिस कराने पर हमें एल्डिहाइड प्राप्त होता है या मिलता है। देखो यहाँ पर सबसे पहले हम एक एल्कीन ले लेंगे और उसका ओजोनोलाइसिस करा देंगे, मतलब ओजोन के साथ रिएक्शन करा देंगे। तो यहाँ पर जो प्रोजेक्ट, अ, प्रोडक्ट दिख रहा है आपको, ये वाला जो प्रोडक्ट, ठीक है, ये जो प्रोडक्ट दिख रहा है क्या बनेगा, ओजोनाइड बनेगा, ठीक है। यानी हम अगर किसी एल्कीन का ओजोनोलाइसिस कराएंगे तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, ओजोनाइड, ठीक है, क्या बनेगा, ओजोनाइड बनेगा। फिर ओजोनाइड क्या करेंगे, जिंक डस्ट और वाटर की प्रेजेंस में, यही ओजोनाइड जिंक डस्ट और वाटर की प्रेजेंस में जब रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, ये बनेगा एल्डिहाइड। क्या बनेगा, एल्डिहाइड बनेगा और जेड एन ओ बनेगा, जिंक ऑक्साइड बनेगा, ठीक है। तो यहाँ तक थे हमारे प्रिपरेशन मेथड, कुछ important preparation method of aldehyde and ketone, ठीक है। तो I think सबको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा, ठीक है। Thank you for this class.